भारतीय जनता पार्टी के यशस्वी राष्ट्रीय अध्यक्ष, हमारे नेता, जिन्होंने कोरोना काल में कैसे संपर्क किया जाता है इसकी एक नई विधा ईजाद कर दी, वर्चुअल रैली के माध्यम से करोड़ों लोगों से जुड़ने का जिन्होंने काम किया है और भारतीय जनता पार्टी को सक्षम और प्रभावी नेतृत्व दिया है, ऐसे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी, दोनों हाथ ऊपर उठा के ताली बजा के स्वागत कीजिए नड्डा जी का, वंदन कीजिए नड्डा जी का, अभिनंदन कीजिए नड्डा जी का। क्योंकि madhya pradesh में वैसे तो अध्यक्ष बनने के बाद indore में कार्यक्रम संपन्न हुआ था, लेकिन कोरोना काल के बाद पहला कार्यक्रम है उनका। दिल्ली में ही मंच पर विराजमान भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, भारत सरकार के वरिष्ठ मंत्री आदरणीय श्रीमान नरेंद्र सिंह तोमर जी, पंचायत और ग्रामीण विकास के माध्यम से सेवा कर रहे हैं देश की, पार्लियामेंट्री बोर्ड के सदस्य, भारत सरकार के वरिष्ठ मंत्री, राज्यसभा में हमारा नेतृत्व करने वाले आदरणीय श्रीमान थावरचंद गहलोत जी, नरेंद्र सिंह जी का भी, थावरचंद जी का भी ताली बजा के स्वागत कीजिए। और राज्यसभा में अभी अभी नवनिर्वाचित होकर madhya pradesh के प्रतिनिधि के रूप में जो विराजमान होंगे हमारे लोकप्रिय जन नेता आदरणीय श्रीमान jyotiraditya scindia जी, ताली बजा के उनका भी स्वागत कीजिए, अभिनंदन कीजिए। यहाँ मंच पर विराजमान हमारे प्रदेश के भाग्यशाली अध्यक्ष, जिनके आते ही congress के गढ़ों का ढहना शुरू हो गया, भाई विष्णुदत्त शर्मा जी, बंगाल में ममता जी के तंबू के सारे खंभे उखाड़ने वाले हमारे राष्ट्रीय महामंत्री, जो madhya pradesh की सेवा में भी कोविड काल में लगे हुए हैं, आदरणीय कैलाश विजयवर्गीय जी, हमारे पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, लेखक, चिंतक, पत्रकार, राजनेता आदरणीय श्रीमान प्रभात झा जी, आदरणीय सुहास जी, आदरणीय नरोत्तम जी, आदरणीय तुलसी जी, बहन मीना सिंह जी, सभी वरिष्ठ नेतागण, क्योंकि सभी वरिष्ठ भी है और कनिष्ठ भी, लेकिन हम सबके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जिनको मैं दोनों हाथ जोड़ के प्रणाम करता हूं, लोकतंत्र सेनानी, जिन्होंने इंदिरा गांधी जी के खिलाफ हुंकार भरी थी और लोकतंत्र बचाने में जिनके परिवार तबाह और बर्बाद हो गए थे, ऐसे हमारे लोकतंत्र सेनानीगण, मेरे प्रिय कार्यकर्ता बहनों और भाइयों, 25 जून की रात आज भी याद आती है। हम तो उस समय बहुत छोटे थे, अचानक रात में आपातकाल की घोषणा कर दी गई। ये राहुल बाबा बड़ी बड़ी बातें करते हैं, और इतिहास में तो झांक के देखो राहुल गांधी, अगर हिंदुस्तान के विभाजन की गुनाहगार कोई है तो वो गुनाहगार congress पार्टी है। अगर हमारे भारत के 43,000 वर्ग किलोमीटर जमीन पर चीन ने कब्जा किया है तो राहुल बाबा उसके गुनाहगार भी तुम्हारी congress पार्टी है, तुम्हारे नेता है। और देश में लोकतंत्र का गला घोंटने का पाप जिनने किया, हजारों लोग जेल में डाल दिए गए। उनका दोष क्या था, उनका अपराध क्या था? कोर्ट ने फैसला इंदिरा जी के खिलाफ किया। जयप्रकाश जी ने हुंकार भरी, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। रामलीला मैदान में क्या सभा हुई थी, पूरे देश में उसकी अनुगूंज थी। और अटल जी का वो भाषण अविस्मरणीय है। इंदिरा गांधी के पांव के नीचे से जमीन खिसक गई, congress की सत्ता कांप गई, जनता का समुद्र निकल पड़ा congress के खिलाफ। लोकनायक जयप्रकाश जी जिंदाबाद के गगनभेदी नारे लगे, इंदिरा जी घबरा गई। ये congress का इतिहास है। सत्ता बचाने के लिए देश में आपातकाल लागू कर दिया गया, लोकतंत्र का गला घोंटा गया, सारे वरिष्ठ नेता जेलों में, विपक्षी दलों के कार्यकर्ता जेलों में। ये हमारे भारतीय जनसंघ संघ, हमारे कार्यकर्ता है बैठे, क्या दोष था इनका? सबको जेलों में डाल दिया गया। और जेलों में आज जैसे नहीं डालते कि नारे लगाए, गाड़ी के डग्गे पे चढ़े और वापस लौटे आए।
हम तो 16-17 साल के थे। इस हबीबगंज थाने में बंद करके वो ठुकाई हुई थी, कोहनियों में डंडे और घुटनों में डंडे, जोड़ जोड़ जब बादल गरजते हैं और बिजली कड़कती है तो <coughs> आज भी इंदिरा जी की याद दिला देती है। छोटे छोटे मासूमों को जेल में ठूस दिया गया। इस कहानी में जाऊंगा तो घंटों लग जाएंगे। विभीषण सिंह जी जैसे हमारे वरिष्ठ यहां बैठे हैं, हमारे हसमत वारसी का क्या कसूर था? जनसंघ के कार्यकर्ता थे, जेल में बंद थे, बीमार हुए, तड़पते रहे तड़पते रहे, हम चिल्लाते रहे अस्पताल ले जाओ, अस्पताल ले जाओ। लेकिन उस समय की उस सरकार ने, पत्थर दिल सरकार, तड़प तड़प के bhopal जेल में दम तोड़ दिया हसमत वारसी ने। एक नहीं अनेकों कार्यकर्ता जिनके घर और परिवार तबाह और बर्बाद हो गए, काम धंधे व्यवसाय ठप हो गए, परिवार तोड़ दिए गए, लेकिन लोकतंत्र बचाने की खातिर जिन्होंने सर्वोच्च बलिदान दिया, हमारी राजमाता जी जेल में थी, अटल जी, आडवाणी जी, राजमाता जी gwalior जेल में, और उनको अपराधी पहले gwalior गई थी, पहले gwalior बाद में तिहाड़ में, और उनको रखा गया अपराधियों के साथ, अपराधी महिलाओं के साथ। ऐसा अन्याय कोई करता है? काहे की congress? इस congress के इतिहास ही अपराध और पापों से भरा हुआ है। लोकतंत्र के हत्यारों, आज तुम उंगली उठाते हो मोदी जी की तरफ। नरेंद्र मोदी भारत को भगवान का वरदान है, नरेंद्र मोदी देश का मान और सम्मान है। आज पूरा, पूरी दुनिया जिनकी तरफ चमत्कृत होकर देखती है, उन पर उंगली उठाने के पहले सोच लिया करो। अपनी पार्टी के पाप तो देख लो तुम। सत्ता में जब जब आए भ्रष्टाचार के नित नए रिकॉर्ड खड़े कर दिए। madhya pradesh में तो सवा साल में ही गजब कर दिया, वल्लभ भवन को दलालों का अड्डा बना दिया, वादे नहीं निभाए, वचन पूरे नहीं किए। एक मुख्यमंत्री सामने दिखता था मुखौटा, दूसरा पीछे था। अब असली कौन था, नकली कौन था? नकली चेहरा सामने आए, असली सूरत छुपी रहे।
और आज फिर भैया दाव पेंच खेल के फूल सिंह बरैया को पीछे धकेल के और फिर राज्यसभा में पहुंच गया। Jyotiraditya जी का, jyotiraditya जी का मैं अभिनंदन करता हूं, सही समय पर सही कदम उठा के madhya pradesh को तबाही और बर्बादी से बचा लिया। पांच साल में खा जाती है madhya pradesh को। आज माननीय नड्डा जी को हम सुनेंगे, इसलिए विस्तार में नहीं जा रहा। madhya pradesh का विकास तुमने ठप कर दिया, योजनाएं बंद कर दी, बेटियों के कन्यादान तक के पैसे खा गए, गरीबों के कफन के पांच हजार तुम खा गए। और आज बात करते हैं congress के लोग। ये कोरोना काल माननीय अध्यक्ष जी, जब हमने सत्ता संभाली पार्टी के आदेश से, रात में दस बजे जब मैं बल्लभ भवन गया, नौ बजे शपथ ग्रहण करके, तो एक बैठक उस मुख्यमंत्री ने कोरोना से निपटने के लिए नहीं की थी, टेस्टिंग लैब नहीं थी। हां, बैठक जरूर कर रहे थे कैलाश जी, और वो भी indore में आईफा के लिए। सलमान खान और कैटरीना, कौन थी कैटरीना क्या, आज जैकलीन कोई। अब वो बैठक का समय था तुम्हारे पास। madhya pradesh को कोरोना से बचाने का समय नहीं था। अगर ये kamal nath और congress होती तो madhya pradesh तबाह और बर्बाद हो जाता। indore में फैल चुका था, कैलाश जी दिन और रात लगे रहे वहां। हमारे विष्णुदत्त शर्मा अध्यक्ष जी, आज मैं आपका अभिनंदन करना चाहता हूं। सुहास जी, पार्टी ने कोरोना काल में जनता की जो सेवा की है वो अद्भुत है, अभूतपूर्व है। माननीय नड्डा जी का मार्गदर्शन हमको मिला। जब मैं मुख्यमंत्री बना एक लैब थी, आज छब्बीस लैब है, हजारों टेस्ट रोज हम कर रहे हैं। और आज मैं अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को विश्वास दिलाना चाहता हूं, कोरोना को पूरी तरह से कंट्रोल करके रखा है madhya pradesh ने, पूरी तरह से कंट्रोल। तेईस सौ चौबीस सौ से ज्यादा एक्टिव केस नहीं है। अस्पताल, स्वास्थ्य विभाग का सुदृढ़ीकरण, सारे जरूरी जरूरी उपकरणों का इंतजाम सब भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया।
और उस दौरान जब संकट के समय ये दादा kamal nath तो कहते थे पैसा ही नहीं है, पैसा ही नहीं है, कोई भी कुछ मांगने जाए पैसा ही नहीं है, खजाना खाली है। लेकिन अड़तीस हजार करोड़ रुपया अलग-अलग योजनाओं के तहत अगर जनता के खाते में डाला तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने डाला, हमने डाला। विकास के काम फिर प्रारंभ हो गए, संबल योजना फिर चालू हो गई, गरीबों का बल बन गई, बच्चों की स्कॉलरशिप खाते में डाल दी गई, गरीबों के खाते में पैसा डालने का इंतजाम किया गया। नरेंद्र सिंह तोमर जी बैठे हैं यहां, नरेंद्र सिंह तोमर जी यहां बैठे हैं। मनरेगा में आश्चर्यजनक रूप से 26 लाख से ज्यादा लोगों को रोजगार मिला और अब तक अलग-अलग योजनाओं में 50 लाख लोगों को रोजगार madhya pradesh सरकार दे चुकी है। और मोदी जी के नेतृत्व में जो काम हो रहा है आत्मनिर्भर भारत के लिए, मैं अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमान नड्डा जी को आज आप सब कार्यकर्ताओं की ओर से विश्वास दिलाना चाहता हूं। दिला दूं? अरे जोर से बोलो, दिला दूं? कि माननीय नड्डा जी, आत्मनिर्भर भारत के प्रधानमंत्री जी और आपके संकल्प को madhya pradesh में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और सरकार पूरा करके दिखाएगी। सरकार और जनता, कार्यकर्ता साथ मिलकर काम करेंगे। आज madhya pradesh में आपने समय दिया, इसके लिए आपका अभिनंदन। और अब विस्तार से हम आपको सुनेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।